पर चलिए अब आगे बढ़ेंगे और midday Market का एक्शन समझेंगे। हमारे सहयोगी अंश हमारे साथ जुड़ चुके हैं।
जी बिल्कुल, सबसे पहले तो शुरुआत करते हैं ब्रॉड इंडिसीज से। निफ्टी देखे तो वो 23,500 के पास जा रहा है, लेकिन वहाँ तक पहुँच नहीं पा रहा है, वहाँ से काफ़ी नीचे आता हुआ बार बार नजर आ रहा है। पिछले सेशन में भी सेम हुआ था। दरअसल 30,500 पे बहुत स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग चल रही है, इसलिए वहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है। जबकि मिड कैप और स्मॉल कैप की बात की जाए तो दोनों इंडाइसिस ने ना सिर्फ रिकॉर्ड हाई का स्तर छुआ है, बल्कि ये आठवां सेशन है जब इसमें लगातार खरीदारी नजर आ रही है। सेक्टोरल इंडिसीज की बात करें तो निफ्टी ऑटो आज टॉप सेक्टोरल गेनर नजर आता है, जिसने कि रिकॉर्ड हाई का स्तर भी छुआ है। इस लिस्ट में देखें तो संवर्धना मदरसन सबसे पहले नजर आता है, जिसमें तीन सेशन से खरीदारी चल रही है और आज भी तीन प्रतिशत की तेजी के साथ ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। दूसरा M&M नजर आ रहा है, जो कि चार सेशन की कंसोलिडेशन से ब्रेकआउट दे चुका है। और तीसरा स्टॉक यहाँ पे bharat forge का नजर आता है, जिसमें अच्छी खरीदारी हो रही है। साथ ही साथ इसका चार्ट देखें तो ये कुछ सातवां सेशन है जब लगातार हायर हाई हायर लोज बनाता चल रहा है स्टॉक। वर्स्ट परफॉर्मिंग सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे Nifty IT index worst performing sector के तौर पे आज के दिन में नजर आ रहा है, लेकिन अगर चार्ट पे देखा जाए तो छह सेशन से दरअसल एक साइडवेज रेंज में फंसा हुआ है, तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग बेरिश सेंटिमेंट तो नहीं नजर आ रहा है, थोड़ा न्यूट्रल स्टांस ही दिख रहा है। इस लिस्ट में देखें तो एम्फेसिस, एचसीएल टेक और टेक महिंद्रा में बिकवाली हो रही है। आगे बढ़ते हैं स्टॉक स्पेसिफिक की तरफ और all time high stocks की लिस्ट में देखें तो सबसे पहले यहाँ पे एंड्योरेंस नजर आता है। सुबह के वक्त दरअसल स्टॉक कुछ सत्रह प्रतिशत, सत्रह अठारह प्रतिशत की तेजी के साथ ट्रेड कर रहा था, अब थोड़ा नीचे आ चुका है, लेकिन फिर भी पाँच परसेंट के गेन को होल्ड कर रहा है। दरअसल कंपनी ने बताया है कि वो फोर व्हीलर सेगमेंट में ये एंटर करने देख रहे हैं इंडिया और यूरोप रीजन में, जिसकी वजह से इसमें काफ़ी अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है। जेके पेपर भी इस लिस्ट में शामिल है। दरअसल आज सारे ही पेपर स्टॉक अच्छे खासे भाग रहे हैं और इसका चार्ट भी देखा जाए तो एक reverse head and shoulder chart pattern से काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट देता हुआ नजर आ रहा है। तीसरा स्टॉक यहाँ पे हमें डिक्सन टेक्नोलॉजी का नजर आता है, जो कि आठवां सेशन है लगातार खरीदारी का। स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स की बात करें तो यहाँ पे हमें केमप्लास्ट, टिमकेन और गोडफ्रे फिलिप जैसे स्टॉक नजर आ रहे हैं, जिसमें भारी वॉल्यूम के साथ अच्छी तेजी नजर आ रही है। और टिमकेन का भी अगर देखें तो 21 सेशन के कंसोलिडेशन से दरअसल ब्रेकआउट दे चुका है। मिड कैप थीम stocks की बात करें तो जैसे कि हमने बताया था पेपर स्टॉक में अच्छी खरीदारी दिख रही है। इस लिस्ट में भी देखें तो पेपर stocks में हमें जेके पेपर, वेस्ट कोस्ट और सिसाशाई पेपर जैसे स्टॉक नजर आ रहे हैं, जिसमें अच्छी खरीदारी हो रही है। तो इन stocks पर नजर रखें।
बहुत बहुत शुक्रिया अंश, ये midday Market चेक हमारे लिए लाने के लिए। तो जी हाँ, अगर आप इंडेक्स को देखें तो काफ़ी रेंज बाउंड सेशन देखने को मिल रहा है, पर स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन भरपूर है और ढेर सारे ब्रॉडर मार्केट के काउंटर्स जो है वो गजब की तेजी दिखा रहे हैं। पर चलिए इस बीच हमारे एक्सपर्ट को भी जोड़ते हैं और इस तेजी में आप कैसे पार्टिसिपेट करें उनकी रणनीति समझते हैं ताकि आपको उससे मदद मिले। स्वागत करना चाहेंगे विनीत बोलिंजकर का, जो कि हेड ऑफ रिसर्च है वेंचुरा सिक्योरिटीज के। विनीत, वेरी गुड आफ्टरनून और बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय देने के लिए। तो विनीत, हम देख रहे हैं कि ब्रॉडर मार्केट स्पेस में कई सारे खेमे हैं जो कि काफ़ी वॉलेटाइल भी रहते हैं। आप टी stocks देख लीजिए, पेपर stocks देख लीजिए, इनमें ज़बरदस्त एक्शन है, कई सारी थीम्स अच्छी तरीके से प्ले कर रहे हैं। पर क्योंकि विनीत आप, आपकी जो रिसर्च है वो काफ़ी हटके होती है, कई सारे आप ऐसी पिक्स लाते हैं या फिर आपके ऐसी एनालिसिस होती है जो कि हम बाकी एक्सपर्ट से नहीं सुनते। तो एक सीधा सवाल आपसे यही होगा कि फिलहाल आपको सबसे इंटरेस्टिंग थीम कौन सी लग रही है?
नहीं, डेफिनेटली ईएमएस मैन्युफैक्चरिंग थीम काफी इंटरेस्टिंग है। ये टॉप ऑफ द माइंड है सबके लिए और हमें लगता है कि इनमें केन्स टेक्नोलॉजी ये बहुत अच्छा शेयर है। अ, ये अ, आज देखेंगे कि इसका ईपीएस लगभग चौबीस रुपया है, पर हमें लगता है कि अगले तीन चार साल में लगभग यहाँ से दुगना हो सकता है। इनके पास ओसैट और पीसीबी बेयर की जो सब्सिडी गवर्नमेंट में से आएगी वो इसके लिए एक अपसाइड रहेगा ये काउंटर के लिए। और हमें लगता है कि ये एक शेयर जो अभी चल रहा है यहाँ से आपको कम से कम 25% कंपाउंडेड कैगर रिटर्न्स मिल सकते हैं आपको अगले दो से तीन साल।